ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। आज मैं आपको बताऊंगा कि शिवलिंग पर दो चीज चढ़ाने से, यानी भगवान शिव जी के सामने शिवलिंग पर दो चीज आपको चढ़ानी है। यह दो चीज चढ़ाने से शीघ्र ही पुत्र धन की प्राप्ति हो जाती है, पुत्र प्राप्ति के योग बन जाते हैं, संतान प्राप्ति के योग बन जाते हैं निसंतान दंपति को। संपूर्ण जानकारी के लिए वीडियो को लास्ट तक देखें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बगल में बेल आइकन बटन को प्रेस कर दें हर वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए। भगवान महाकाल अनेकों प्रकार से भगवान की पूजा की जाती है। कोई रोग निवारण के लिए करता है, कोई नौकरी के लिए, कोई शादी के लिए, कोई संतान प्राप्ति के लिए। लेकिन कुछ ऐसी चीजें होती हैं, ऐसे नियम होते हैं, इनको करने से शीघ्र मनोकामना पूरी हो जाती है। जो दंपत्ति संतान प्राप्ति के लिए परेशान है, संतान प्राप्ति नहीं हो पा रही है, तो उनको यह उपाय जरूर करना चाहिए। इस उपाय के करने से शीघ्र ही पुत्र और संतान की प्राप्ति होगी, हर मनोकामना पूरी होगी। यह उपाय आपको नियमित रूप से करना है। प्रति सोमवार की सोमवार को यह उपाय आप कर सकते हैं या कोई भी शुभ समय आए तब कर सकते हैं। जो दंपत्ति काफी सालों से परेशान हैं, पुत्र की प्राप्ति नहीं हो पा रही है, शिव जी की पूजा भी करते हैं, तो साथ में आपको यह उपाय भी कर लेना चाहिए। यानी शिवलिंग पर कुछ सामान आपको अर्पण करना है जिससे शीघ्र ही पुत्र की मनोकामना पूरी हो जाती है। सोमवार के दिन आपको कुछ सामान लाना है। सोमवार के दिन आपको लाना है धतूरा, धतूरे का जो फल होता है, गेहूं साबुत, थोड़े से भीगे हुए गेहूं रात को भिगो के रख दे संडे वाले दिन, और दो फल, ये तीन सामान आपको लेने हैं। तीनों सामान आपको मंदिर ले जाने हैं। जब आप सोमवार की पूजा करते हैं तब आपको इसका प्रयोग करना है। सबसे पहले सोमवार वाले दिन आपको स्नान करना है। स्नान करते समय आपको गंगा माँ का ध्यान करना है। गंगा माँ हर मुसीबतें, हर परेशानियां दूर करती हैं। और साथ में आपको मूली और दीपक भी ले लेना शुद्ध घी का, थोड़ा सा नैवेद्य भी ले लें भगवान को अर्पण करने के लिए।
स्नान करने के बाद में सूर्य भगवान को जल अर्पण करें और पितरों के नाम से भी थोड़ा सा अर्पण करें। उसके बाद में आपको जो गेहूं आपने भिगो कर रखे हैं वह ले जाने हैं। सारा सामान लेकर शिव जी के सामने पहले शिव जी की पूजा करें। उसके बाद में भगवान शिव जी को थोड़े से गेहूं अर्पण कर दें। शिवलिंग पर चढ़ाने आपको। शिवलिंग पर गेहूं अर्पण करने से पुत्र प्राप्ति जल्दी हो जाती है। उसके बाद में फिर ओम नमः शिवाय का जाप करते हुए आपको शिवलिंग पर धतूरा अर्पण कर देना है। धतूरा अर्पण करने के बाद में फिर आप शुद्ध देसी घी का दीपक जला दें और जो फल हैं लेके आए वो भगवान शिव की मूर्ति के सामने आपको रख देने हैं। गेहूं धतूरा शिवलिंग पर चढ़ाना है, फल आपको मूर्ति के सामने रखने हैं। अब आपको वहीं बैठ करके ओम नमः शिवाय मंत्र के एक माला कम से कम जाप करना है। ओम नमः शिवाय मंत्र की कम से कम एक माला आपको जाप करना है। उसके बाद में शिव जी की आरती करें और सफेद मीठा या जो भी मीठा आप लेके गए हैं वह भगवान शिव को अर्पण कर दें। एक दीपक पीपल वृक्ष के नीचे भी जलाएं सोमवार के दिन और उसकी आपको परिक्रमा भी करनी है। यह चमत्कारी और प्रभावशाली उपाय है। इसके करने से जल्दी से जल्दी आपकी पुत्र संतान की धन की मनोकामना पूरी हो जाएगी। यह गुप्त रूप से किया जाएगा, किसी को भी नहीं बताना। कहते हैं कि आप कोई दान करके आओ या उपाय करके आओ, और अगर आप किसी को बताते हैं तो उसका दशांश चला जाता है। तो आप इस उपाय को करें, जल्दी ही आपकी मनोकामना पूरी होगी।